हेलो एवरीवन, मैं राजू भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो मैं आप सबके सामने जो नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ class 10th के लिए। किसके लिए? class 10th के लिए, ठीक है। class 10th जो हम मैथ्स की जो हमारी सीरीज चल रही थी ना, तो उसमें जो 7 चैप्टर हम आज कर रहे हैं, ठीक है। 7 चैप्टर के जो प्रीवियस ईयर के 5 ईयर के क्वेश्चंस होंगे, 5 ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ। ये सारे क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम में आए हैं, ठीक है, तो पिछले 5 सालों में आए हैं। तो ये सब uk board के बच्चों के लिए है, जैसे कि आप सबको पता ही होगा uk board के ऊपर ही अभी वीडियो बना मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो 10th का 7 चैप्टर, इससे पहले 6 चैप्टर मैंने कंप्लीट कर दिए हैं, ठीक है। 7 चल रहा है, 8 चलेगा और 9th, ठीक है। तो यानी हाफ ईयरली तक लगभग इतना मैं कोशिश करूँगी कि मैं 9 चैप्टर तक जितने भी प्रीवियस ईयर के 5 ईयर में जो प्रीवियस 5 ईयर में क्वेश्चन आए हों वो सारे आपको करवा दूँ, ठीक है, ताकि आपकी हाफ ईयरली की अच्छे से तैयारी हो जाए, ठीक है। ये क्वेश्चन जो होंगे आपके लिए हाफ ईयरली के लिए, ठीक है, आपके प्री बोर्ड के लिए और फाइनल के लिए, तीनों के लिए ही इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक। तो इन क्वेश्चनों को आपको ज़रूर करना है क्योंकि ज़्यादातर यही क्वेश्चन आपके बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखते हैं, जैसे कि इसमें पहला क्वेश्चन है आपका कि एक्स एक्सिस पे यानी एक्स अक्ष पर स्थित बिंदु के निर्देशांक क्या होते हैं। आपको पता है ना, ये ऐसे बनाते हैं हम, तो ये एक्स होता है, ये वाई होता है, ये माइनस वाई होता है, ये माइनस एक्स होता है, ठीक है। तो एक्स एक्स पे कौन से होंगे, तो एक्स अक्ष पे कोई भी बिंदु होता है ना, वो होता है एक्स कॉमा जीरो। कितना होता है, एक्स कॉमा जीरो, वहाँ पे वाई जीरो होता है, ठीक है। अगर मान लो इस साइड होता तो माइनस एक्स कॉमा जीरो लिख सकते थे हम, मगर माइनस एक्स यहाँ पे कोई भी ऑप्शन में नहीं है ना, ठीक है। तो माइनस एक्स जीरो ये आपका ये ऑप्शन में है नहीं, तो कौन सा वाला ऑप्शन में है, ये वाला, तो ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। एक्स एक्सिस पे पूछा है ना, तो एक्स कॉमा जीरो, अब दो हो सकते थे ना, एक माइनस एक्स कॉमा जीरो हो सकता था, एक प्लस एक्स कॉमा जीरो, तो दोनों में से कौन सा ऑप्शन में होगा, तो ये वाला ऑप्शन में तो ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन इसका सही होगा। अगर यही क्वेश्चन पूछता वाई एक्सिस पे, तो वाई एक्सिस पे क्या होता है, अगर ऊपर की साइड लोगे तो क्या होगा, जीरो कॉमा वाई, और नीचे की साइड होगा तो जीरो कॉमा माइनस वाई, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा वाई एक्सिस के लिए। तो पहला एक्स एक्सिस का समझ में आ गया ना, ये वाला ऑप्शन सही होगा। देखते हैं ये क्वेश्चन ना मैं बता रहा हूँ बहुत बार पूछा है, एक नंबर का क्वेश्चन है। अभी आप देखोगे 2 से 3 बार, मतलब 2 से 3 बार, 2-3 बार तो मैंने इसको ऐड ही नहीं किया है, ठीक है। तो यही क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है आपका एक नंबर में, 7 चैप्टर से। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बिंदुओं यानी पॉइंट ए ये मान लो ये है और एक बिंदु ये है पॉइंट बी, इनको जोड़ने वाले रेखाखंड को वाई अक्ष के रेशियो वन पे वाई अक्ष जो है के रेशियो वन पे विभाजित करता है। मैंने अभी वाई अक्ष के जो आपको जो निर्देशांक यानी कोऑर्डिने कोऑर्डिनेशन नंबर बताए थे वो क्या होते हैं, जीरो कॉमा वाई, ठीक है। तो ये जो पॉइंट है ना, ये पॉइंट जीरो कॉमा वाई इस ए बी को दो पार्ट में तोड़ रहा है। मान लो ए बी है तो ये जो जीरो कॉमा वाई है, यानी इसको हम सी पॉइंट ले लेते हैं, ये इसको दो पार्ट में तोड़ रहा है। तो दो पार्ट में किस तरीके से तोड़ रहा है, के रेशियो वन में, ठीक है। तो के रेशियो वन में ये डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो देखते हैं इसका आंसर कैसे करेंगे। तो यहाँ पे ना आपका सेक्शन फॉर्मूला यूज होगा, ठीक है। अब सेक्शन फॉर्मूला यानी आपने पढ़ा होगा, ये होता है फॉर्मूला, ठीक है। अभी देखो मैं यहाँ पे केवल आपको पेपर सॉल्व करा रहा हूँ, ऐसा मैंने अभी आपको चैप्टर वाइज पढ़ाया नहीं है, तो थोड़ा बहुत आपको जब नॉलेज होगा तभी आप इसको कर लोगे, ठीक है। वैसे जिनको भी नहीं भी पता होगा ना तो मैं उनको भी ये बता दूंगा, पहले आप जैसे ये फॉर्मूला याद करोगे और उसमें कैसे कैसे वैल्यू पुट करोगे तो आप भी कर लोगे, ठीक है। यानी जिन्होंने पहले से ये चैप्टर थोड़ा बहुत पढ़ा है वो उनको तो जल्दी समझ में आ जाएगा, मगर जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है तो उनको थोड़ा सा अपने आप से थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो देखो क्या है, अब आपका जो के रेशियो मैंने बताया ना, के रेशियो यानी ए बी लाइन को दो पार्ट में तोड़ रहा है, यानी के और वन में, तो ये जो हो जाएगा ये हमारा एम वन होता है, ये हमारा एम टू हो जाएगा, ठीक है। अब ये एम वन एम टू क्या है, तो इसके लिए आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ठीक है। तो जिनको फॉर्मूला ये याद है वो उनके लिए तो, वो तो उनके लिए तो अच्छी बात है, मगर जिनको याद नहीं है उनको ये याद करना पड़ेगा, ठीक है। अब इधर होता है कोऑर्डिने कोऑर्डिनेशन नंबर किसका, मान लो जो पॉइंट हमने बीच में लिया है, ठीक है, उसके कोऑर्डिनेट आते हैं यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे सी पॉइंट लिया तो सी के कोऑर्डिनेट, तो सी के कोऑर्डिनेट मैंने क्या बताया, जीरो कॉमा वाई। अब ये वाई कहाँ से आया, तो उसने वाई एक्सिस बोला था ना, तो इसलिए बोला है जीरो कॉमा वाई एक्सिस पे एक्स जीरो हो जाता है, एक्स जो होगा जीरो और वाई को वाई लिखेंगे, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेट लिखे हमने यहाँ सी के, ठीक। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगाया M one X two plus M two X one, M one plus M two, फिर हम लगाते हैं M one Y two plus M two Y one upon में M one plus M two, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, ठीक है। कोऑर्डिनेट निकालने के लिए इस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, ठीक है। निर्देशांक निकालने के लिए इस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, ठीक है। हिंदी में निर्देशांक निकालने के लिए बोला जाता है, ठीक है। अब यहाँ से जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से मिलेंगे आपको एक्स, और इस वाले को सॉल्व करोगे तो इसको यहाँ से मिलेगा आपको वाई, ठीक है। एक ही फॉर्मूला है जो यूज़ होगा पूरे एक्सरसाइज में, ठीक है। और पूरे चैप्टर में बोला जाए तो दो फॉर्मूले है बस, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले आपने याद कर ले तो आपका पूरा चैप्टर हो जाएगा। और यही क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके, जितने भी मैंने इस वीडियो में होंगे ना वो सारे क्वेश्चन आपसे हर साल वही पूछे जाते हैं, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन पूछा ही भी नहीं जाएगा, ठीक है।
तो रख दिए हमने सी के कोऑर्डिनेट यहाँ पे रख दिए। अब हम यहाँ पे एम वन की वैल्यू रखेंगे। एम वन की वैल्यू कितनी रखी थी हमने, के, ठीक है। एक्स टू, एक्स टू कैसे पता लगेगा हमें, एक्स टू क्या है? तो जो हमारे ए पॉइंट और बी पॉइंट होते हैं ना, तो ए पॉइंट में जो पहला नंबर होता है उसको हम एक्स वन बोलते हैं और जो दूसरा नंबर होता है उसको वाई वन बोलते हैं। ऐसी जो हमारा दूसरा पॉइंट होगा उसका जो पहला नंबर होगा उसको एक्स टू बोलेंगे और जो दूसरा नंबर होगा उसको वाई टू बोलेंगे, ठीक है। तो अगर हम देखें तो पहला क्या फॉर्मूला में एक्स टू, तो एक्स टू में यानी यहाँ पे होगा ये बी, इस बी का जो पहला नंबर होगा वो एक्स टू हो जाएगा। फिर है एम टू, एम टू की वैल्यू कितनी है हमारी वन, तो वन रख दिया यहाँ पे, ठीक है। फिर है एक्स वन, एक्स वन कितना हमारा है फाइव, कितना है फाइव, तो फाइव रख दिया यहाँ पे, ठीक है, इतना हो गया होगा। इसके बाद M one plus M two, तो एम वन प्लस एम टू की वैल्यू कितनी है के है, एम वन की वैल्यू के, एम टू की वैल्यू वन, तो उन दोनों को प्लस में लिख दिया। फिर एम वन की वैल्यू के, एम टू की वैल्यू वन, वो रख देंगे यहाँ पे, एम वन की के, एम टू की वन। वाई टू कितना है मेरे पास, ये मेरा वाई टू है और ये मेरा वाई वन है, ठीक है। तो वाई टू रख दिया माइनस फोर और वाई वन रख दिया माइनस का सिक्स, ये वैल्यू रख दी। इसके बाद क्या करना है, हमें के का, के की वैल्यू निकालनी है ना, तो के की वैल्यू कैसे निकालेंगे, हम क्या करेंगे यहाँ पे शॉर्ट में इसको और इसको एक को रख देंगे बस, इससे ही हमारा के की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो इसको यहाँ रखा हमने जीरो को और इसको यहाँ रखा, इसका एक्स और इसका एक्स, ठीक है। मैंने बताया था ना ये सॉल्व करोगे तो एक्स मिलेगा और इसमें भी ये क्या होता है, पहला वाला एक्स होता है। तो जैसे इन दोनों को इसको जीरो के इक्वल रखा तो के प्लस वन यहाँ जाएगा जीरो के साथ, तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, है ना। के प्लस वन जीरो के साथ मल्टीप्लाई होगी तो जीरो हो जाएगा, माइनस के प्लस फाइव, तो ये माइनस का के उधर जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस का के, यानी ये बन जाएगा के इक्वल टू फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा के की वैल्यू आ गई। तो अगर हम रेशियो देखें तो हमने के और वन में डिवाइड कर रखा था ना इसको, तो फाइव रेशियो वन हमारा बन जाएगा, यानी ये जो सी पॉइंट है उसको फाइव और वन में डिवाइड कर देगा, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक। ऐसे ही क्वेश्चन आपके एक दो और आए हैं एग्जाम में। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपके पास कि ए के कोऑर्डिनेट दे रखे हैं और बी के दे रखे हैं और पी के निर्देशांक निकालना है, ठीक है। यानी ए होगा एक, एक बी होगा, इन दोनों के पॉइंट दे रखे हैं, एक के दे रखे हैं माइनस टू माइनस टू और एक के दे रखे हैं टू कॉमा माइनस फोर, ठीक है। एक पी पॉइंट है बीच में जो इसको, जिसका ए पी इक्वल टू यानी A P equal to three upon seven A B दे रखा है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो देखते हैं। तो इसको सॉल्व करने का एक त, आ, इसको सॉल्व आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। यहाँ से एम वन एम टू निकलेगा और M two M M one M two जब हमारे निकल जाएगा उसके बाद यही फॉर्मूला लगाना है और वैसे ही करना है सॉल्व, ठीक है। तो देखो कैसे कर निकालेंगे। यहाँ पे A P equal to A B दे रखा है, क्या दे रखा है, ए पी की वैल्यू दे रखी है three upon seven A B, ठीक है। अब इस ए बी को लाते हैं इस ए पी के नीचे, तो A P upon A B, A P upon A B equal to three upon seven, ऐसी तो हो गए, ए बी को ए पी के डिवाइड में लाए। तो यहाँ से क्या मिला मेरे को, यहाँ से मिला कि ए पी जो है वो थ्री है और ए बी जो है वो सेवन है। तो अगर मैं एक लाइन खींचूंगा ए से बी, ठीक है, और एक बीच में पी पॉइंट है, तो ए पी की वैल्यू कितनी आ रही है यहाँ से, थ्री आ रही है, ठीक है, और ए बी की वैल्यू कितनी आ रही है, ए बी कहाँ है पूरा, तो ये है हमारा सेवन, कितना है सेवन, ठीक है। तो ए पी मिल गया, ए बी मिल गया। हमें क्वेश्चन में हमें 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 पता है कि ये हमारा एम वन होता है, ये हमारा एम टू होता है, तो हमें एम टू तो पता ही नहीं है, पी बी तो हमें पता ही नहीं है। तो आपको पता है ये पूरा सेवन है जब, तो सेवन में से मैं थ्री को माइनस करूँगा तो ये बचेगा, तो ये कितना होगा, फोर होगा। सेवन में से थ्री को माइनस करोगे, ठीक है, तो कितना बचा, फोर, तो ये थ्री हो जाएगा एम वन और एम टू कितना हो जाएगा, फोर। तो यानी ये जो हमें दे रखा है ना इधर, ये इसलिए दे रखा है ताकि यहाँ से हम एम वन और एम टू की वैल्यू निकालें। तो यही हमने करा, इस ए बी को डिवाइड में लाया, यहाँ से ए पी की वैल्यू थ्री, ए बी की वैल्यू सेवन। तो जब आपको पी बी निकालना हो, सॉरी ये पी बी होगा, ठीक है, जब हमें पी बी निकालना हो तो क्या करेंगे, सेवन में से थ्री को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फोर, ठीक। एम वन एम टू बच गया। अब इसके कोऑर्डिनेट निकाल लो, ये फॉर्मूला आपको मैंने पहले ही बताया था, अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में भी हमने किया था। देखो मैंने बताया था यही फॉर्मूला यूज़ होगा बस, और कुछ नहीं होगा यूज़। तो एम वन की वैल्यू रख दी हमने यहाँ से कितनी, थ्री, एम टू की वैल्यू रखेंगे फोर, तो यहाँ पे थ्री रखा, यहाँ पे फोर रखा, ठीक है। एक्स टू कितना रखेंगे तो आपको पता ही ये हमारा एक्स टू होता है, तो रख दिया यहाँ पे टू, और ये हमारा एक्स वन होता है तो इसको रख दिया हमने माइनस टू, देखो रख दिया, ठीक है। उसके बाद देखो इधर होता है एम वन, एम वन और एम टू फिर से आएगा तो यहाँ थ्री और फोर रखना पड़ेगा, तो थ्री और फोर रखा हुआ है हमने पहले से, ठीक है। फिर होता है वाई टू, वाई टू कौन सा होता है हमारा, ये ये हमारा वाई टू है, और वाई वन कौन सा होता है ये, तो ये वाई वन है, ठीक है। तो दोनों वैल्यू रख दी हमने, वाई टू की भी और वाई वन की भी। अब बस इसको सॉल्व कर लो, आंसर हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा एट, तो माइनस का एट, तो सिक्स और माइनस एट, और नीचे कितना हो जाएगा seven, M one plus M two को जोड़ देंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो माइनस का ट्वेल्व, फोर टू जा एट, तो माइनस का एट। बहुत सिंपल है। और छः में से आठ में से छः गए तो माइनस का दो, और बारह और आठ जुड़ जाएंगे ना, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस का ट्वेंटी, तो बस इसका आंसर आ गया, ये इसके निर्देशांक आ गए पी के, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में कुछ था, कुछ नहीं है, बस आपको ए पी और यहाँ से वैल्यू निकालनी थी, ठीक है। तो ये भी एक सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। जितने सेवन, एक चीज़ और बताऊँ, सेवन चैप्टर ना एक ऐसा चैप्टर है जो नंबर खींचने के लिए सबसे अच्छा चैप्टर है, ठीक है। अगर आपने ये चैप्टर अच्छे से पढ़ लिया तो आपके ईजिली जो है अच्छे नंबर आ जाएंगे, क्योंकि बहुत सिंपल चैप्टर होता है ये, ठीक है।
तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखो, ये स्टार्टिंग में भी पूछा गया था ना, एक्स अक्ष से दूरी। तो अगर हम ऐसे बनाएं, ठीक है, तो एक्स अक्ष से दूरी, ये बिंदु है कोई, मान लो ये है, मान लो यहाँ पे, एक मिनट है, ये होगा टू कॉमा माइनस फोर। तो टू कॉमा माइनस फोर किधर होगा, टू पॉजिटिव और वाई नेगेटिव, वाई नेगेटिव नीचे, तो यानी यहाँ होगा ये टू कॉमा माइनस फोर, ऐसा होगा ये पॉइंट, ठीक है। तो ये पूछा एक्स अक्ष से दूरी, तो एक्स अक्ष से कितनी दूरी पर ये बताओ, एक्स अक्ष से ये कितनी दूरी पर होगा ये पॉइंट, तो ये होगा माइनस फोर, क्योंकि हम नीचे कितना आएंगे माइनस फोर होगा ना, वाई कितना यहाँ पे माइनस फोर और एक्स कितना यहाँ पे टू, तो एक्स अक्ष से कितनी दूरी पर ये माइनस फोर, तो ये माइनस फोर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से करना, एक्स अक्ष से दूरी पूछी, एक्स अक्ष नहीं पूछा है। बहुत से क्या कर देंगे इसको टू राइट कर देंगे, यानी टू एक्स अक्ष पूछा है तो टू नहीं, एक्स अक्ष से दूरी पूछी है तो इसका मतलब माइनस फोर होगा। तो ये ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है कि पॉइंट ए और पॉइंट बी इनके बीच की दूरी, तो यानी एक दूसरा फॉर्मूला यूज होगा। एक अभी हमने पढ़ा सेक्शन फॉर्मूला निर्देशांक निकालने का, ठीक है, और एक फॉर्मूला होगा दूरी निकालने का, यानी डिस्टेंस निकालने का। तो देखते हैं, तो ये फॉर्मूला होता है डिस्टेंस का, X two minus X one का square plus Y two minus Y one का स्क्वायर। तो ये होता है डिस्टेंस का फॉर्मूला, ठीक है। तो बस आपको पता है ये है एक्स वन, ये होता है वाई वन, ये होता है एक्स टू, ये होता है वाई टू, है ना, X one Y one, X two Y two. बस जहाँ जहाँ इस फॉर्मूले में आपको एक्स वन दिखेगा वहाँ एक्स वन रखना है, जहाँ वाई टू दिखेगा वहाँ वाई टू रखना है, जहाँ वाई वन दिखेगा वहाँ वाई वन, और जहाँ जो भी दिखेगा आपको वो रख देना है, ठीक है। तो देखो एक्स टू की वैल्यू कितनी है माइनस ए, तो रख दी। एक्स वन की वैल्यू कितनी है ए, तो ए रख दिया। वाई टू की वैल्यू कितनी है माइनस फाइव रख दिया। वाई वन की वैल्यू कितनी है बी, तो रख फाइव बोल रहा मैं, ये माइनस बी, ठीक है। तो ये वैल्यू रख दी हमने। अब इसको आपको पता है माइनस ए और माइनस ए क्या उतना हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा ना, जुड़ जाएगा। माइनस बी माइनस बी कितना हो जाएगा माइनस टू बी का स्क्वायर। अब आपको पता है अगर हम इनका स्क्वायर करेंगे तो माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और ए का स्क्वायर प्लस माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, और बी का करेंगे स्क्वायर तो बी स्क्वायर। अब यहाँ से फोर कॉमन आएगा बाहर तो कितना आएगा टू, और अंदर कितना बन जाएगा A square plus B square. ये इसका आंसर हो गया। देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, कितना छोटा सा है, ठीक है। तभी बता रहा हूँ ये चैप्टर पढ़ लेना, अच्छे नंबर आ जाएंगे आप लोगों के, ठीक है।
अगला पूछा है कि बिंदु, यानी ये जो पॉइंट है ये और ये को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु ये किस अनुपात में विभाजित करेगा, ठीक है। यानी ए पॉइंट और बी पॉइंट है और उनके बीच में एक सी पॉइंट है जिसकी वैल्यू माइनस वन और सिक्स है। तो ये किस पार्ट, किस अनुपात में विभाजित करेगा वो आपको निकालना है, यानी एम वन और एम टू का अनुपात निकालना है। तो ऐसा ही क्वेश्चन अभी हमने करा था ना, जिसमें हमने के रेशियो वन करा था अभी पीछे, ठीक है। तो यही क्वेश्चन है, आप यहाँ पे एम वन की वैल्यू के और इसको वन लिख के इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। यानी जहाँ जहाँ एम वन होगा वहाँ के रख देना, जहाँ जहाँ एम टू होगा वहाँ पे वन रख देना, और सेम टू सेम वैसे ही करना है, यानी हमें वही निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो सेम टू सेम वैसे ही किया है मैंने, एक ए पॉइंट लिया है, एक बी पॉइंट लिया है, उनके बीच में सी पॉइंट लिया है, ठीक है। तीनों की वैल्यू रख दी। अब ये जो सी है ना, इसको किस किस अनुपात यानी किस रेशियो में डिवाइड करा होगा, तो मैंने इसको ले लिया के रेशियो वन में डिवाइड कर रहा है, सपोज किसमें, के रेशियो वन में। तो यहाँ से एम वन की वैल्यू हो गई के, एम टू की वैल्यू हो गई वन, ठीक, इतना हो गया। अब हम फॉर्मूला लगाएंगे कोऑर्डिनेट ऑफ सी। तो सी के कोऑर्डिनेट हमें दे रखे हैं, है ना, यही तो दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है ना, यही सी जो ही ये इस लाइन को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है, इसलिए हम इसको यहाँ लिख रहे हैं, ठीक है, कोऑर्डिनेट सी। तो इसी के लिए सेक्शन फॉर्मूला लग रहा है। तो ये फॉर्मूला आपने अभी मैंने आपको पहले बताया था। तो जहाँ जहाँ एम वन में होगा वहाँ पे के रख दोगे, और जहाँ जहाँ एम टू होगा वहाँ पे वन रख दोगे, ठीक है। एक्स वन कितना रखोगे, माइनस थ्री, वाई वन कितना रखोगे टेन, एक्स टू कितना रखोगे सिक्स, वाई टू कितना रखोगे माइनस एट। तो ये वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी, ठीक है। अब जैसे ही हम यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, उसके बाद जैसे हमने वहाँ पे किया था माइनस वन को, ये नहीं इसका एक्स और इसका एक्स, इन दोनों को इक्वल रख देंगे, तो यहाँ रख दिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, इसकी के की देखो ऐसा है ना, minus one six k minus three, इस के प्लस वन की मल्टीप्लाई करो इधर तो ये हो जाएगा माइनस के, और वन की मल्टीप्लाई करोगे तो minus one, six k minus three. इस के वाले को इधर लाओ इसके साथ, के के साथ, के वाले को के के साथ लिख रहे हैं, तो के इधर आएगा माइनस सिक्स के, ये माइनस थ्री उधर है तो ये प्लस का वन जाएगा तो वहाँ, ये सॉरी माइनस का वन जाएगा तो वहाँ प्लस, ये कितना हो जाएगा माइनस का सेवन के, और ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री में से वन गया माइनस टू, माइनस से माइनस काट देना, तो के की वैल्यू कितनी आ गई टू अपॉन सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेशियो होगा के के नीचे वन रख देंगे, है ना, हमने क्या ले रखा के रेशियो वन ले रखा है ना, तो वो आ जाएगा आपका टू रेशियो सेवन, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला पूछा है कि ये बिंदु और ये बिंदु, इनके बीच की दूरी निकालो, डिस्टेंस निकालो। तो सेम वही फॉर्मूला डिस्टेंस वाला लग जाएगा और ईजिली ये निकल जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूला मैंने आपको डिस्टेंस का बताया था। तो यहाँ पे ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू। तो वैल्यू रख दी यहाँ पे एक्स टू, एक्स वन, ये वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू। तो यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, जहाँ पे एक्स टू होगा वहाँ पे हमने कितना रख दिया, थर्टी सिक्स रख दिया। देखो एक्स वन की जगह जीरो रख दिया, रख दिया यहाँ पे जीरो। फिर हमने वाई टू, वाई टू कितना है पंद्रह, पंद्रह रख दिया। ये है वाई वन तो मैंने जीरो रख दिया, ठीक है। उसके बाद थर्टी सिक्स का स्क्वायर करोगे तो ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स, पंद्रह का स्क्वायर करोगे तो दो सौ पच्चीस। इन दोनों को जोड़ दो तो कितना हो गया पंद्रह सौ इक्कीस। और पंद्रह सौ इक्कीस जो होता है वो किसका स्क्वायर रूट होता है, थर्टी नाइन का। तो इतना ही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये तो बेसिक क्वेश्चन है, ये तो सभी कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि पॉइंट जो है ना four minus six, four minus four और सिक्स, ये पॉइंट जो है ये और ये लाइन को किस अनुपात में यानी किस रेशियो में डिवाइड करोगा वो निकालना है। तो अभी मैंने करवाया था ना, सेम टू सेम क्वेश्चन है, ये आप खुद करोगे, ठीक है। ये आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप खुद निकालोगे। तो इसमें ले लेना इसको के और इसको ले लेना वन। तो वैसे ही जैसे मैंने अभी ऊपर वाला क्वेश्चन कराया ना, वैसे ही इसको कर लेना, ठीक है। देखो चार नंबर का आता है सीधा और इतना सिंपल क्वेश्चन, ठीक। तो इस क्वेश्चन को आप लोग करना, इसका आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक क्वेश्चन ये दिया है कि y का मान निकालना है मैं, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। P point और Q point, यानी एक P point है और एक Q point है और उनके बीच की जो डिस्टेंस है ये पूरी देर की टेन, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्टेंस वाला फॉर्मूला लग जाएगा, बहुत ईजिली हो जाएगा ये। तो देखते हैं, तो ये डिस्टेंस आपको दे रखी है, ये P point दे रखा है, Q point दे रखा है। तो डिस्टेंस का फॉर्मूला रखेंगे तो डिस्टेंस की जगह D की जगह तो टेन रख देंगे और आपके फॉर्मूले में जहाँ एक्स टू है वहाँ एक्स टू रखेंगे। आपको पता ही होता है एक्स वन, ये होता है वाई वन, ऐसे ये होता है एक्स टू और ये होता है वाई टू। तो बेस्ट फॉर्मूले में जहाँ पे एक्स टू है वहाँ पे आ जाएगा टेन, जहाँ पे एक्स वन है वहाँ पे आ जाएगा टू, फिर जहाँ वाई टू है वहाँ पे आ जाएगा वाई, और जब वाई वन है वहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री। तो माइनस माइनस प्लस हो गया। अब आप क्या करोगे, इधर तो टेन है, इधर रूट में है, तो इसका रूट हटाने के लिए स्क्वायर करोगे दोनों साइड, यानी दोनों पक्षों में वर्ग करने हैं। क्या करेंगे, वर्ग करने पर तो टेन का स्क्वायर कितना होता है सौ, टेन की दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा सौ, और इस पूरे की दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाता है, तो जब भी आप किसी रूट का स्क्वायर करते हो तो उसके ऊपर से रूट हट जाएगा।
तो देखो इस पूरे के ऊपर से रूट हट गया और टेन में से टू माइनस करोगे तो कितना बचा? एट, एट का स्क्वायर कर दिया, इसको वैसे ही लिख दिया, ठीक है। आप क्या कर सकते हो यहाँ पे, अब आपको दिख रहा है कि एक तो एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर लिख दिया हमने और इसका स्क्वायर खोल देंगे तो क्या होता है, वाई स्क्वायर थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा nine plus two A B होता है ना, तो टू ए कितना है वाई और बी कितना है हमारे पास थ्री, तो कितना हो जाएगा y square plus nine three two जा सिक्स वाई, है ना, यही तो होता है प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ये हमने यहाँ पे खोल के लिख दिया इसको पूरे को। अब क्या करेंगे, इस हंड्रेड को इधर लेके आएंगे, ठीक है। अब हंड्रेड को उधर लेने लाने से पहले हम क्या करेंगे, सिक्सटी फोर और नाइन को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री, और हंड्रेड उधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। तो सेवेंटी थ्री में से किसको माइनस करो, हंड्रेड को माइनस करो तो कितना बचेगा, माइनस का ट्वेंटी सेवन बचेगा। अब इस पूरी इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई आपकी द्विघात समीकरण। तो इसको कैसे हल करते थे हम लोग, तो ये आपने करा होगा सेकंड चैप्टर में, ट्वेंटी सेवन है ना, तो इसकी मल्टीप्लाई सबसे पहले वन करते हैं तो यहाँ आगे करते हैं तो यहाँ पे तो वन है, तो ट्वेंटी सेवन वन जा ट्वेंटी सेवन, इसके फैक्टर निकालो, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा थ्री, ये फैक्टर आए। अब जैसे ये फैक्टर आएंगे तो यहाँ पे कैसा साइन है, माइनस, तो माइनस का साइन है तो मतलब इसके जो फैक्टर्स आए हैं इनको माइनस करके कितना आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए, ठीक है। तो आप इसके फैक्टर क्या बना सकते हो, थ्री थ्री जा नाइन और उसमें से थ्री को माइनस करो तो कितना बचेगा, सिक्स। तो देखो हमें सिक्स सिक्स ही लाना है यहाँ पे, कितना लाना है, सिक्स। तो इस नाइन इस सिक्स को क्या लिख देंगे हम, नाइन माइनस थ्री, तो देखो वही लिखा है, सिक्स को लिखा नाइन माइनस थ्री, ठीक है। अब इस y की मल्टीप्लाई अंदर कर दो दोनों में, तो nine y minus three y minus twenty seven हो गया। अब इसमें से और इसमें से कॉमन लो, क्या है, y square minus nine y minus three y minus twenty seven. तो यहाँ से y common लोगे तो क्या बचेगा, एक तो y बचेगा और एक नाइन बचेगा। इनमें से कॉमन लोगे तो यहाँ से थ्री आएगा माइनस का, तो क्या बचेगा, एक तो y बचेगा और माइनस तो बाहर चला गया तो प्लस, और ट्वेंटी सेवन कितनी बार आता है, थ्री नाइन या ट्वेंटी सेवन, तो नाइन आ गया, सॉरी यहाँ पे प्लस था आपका, ठीक है। तो ये तो ये भी प्लस, तो देखो ये दोनों हमारे से समय हमेशा सेम आना चाहिए दोनों, तो ये दोनों सेम आ रहे हैं तो इसको लिख देंगे एक बार y plus nine, जो बाकी बचा क्या y minus three, तो ये दो आंसर आ गए हमारे। तो यहाँ से एक तो y, जब y plus nine को जीरो रखोगे तो y इक्वल टू माइनस का नाइन आएगा, और जब y minus three को जीरो रखोगे तो y का y plus का थ्री आएगा। तो ये दो आंसर आ गए हमारे, ठीक है।
तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। लास्ट है मगर सबसे इंपॉर्टेंट है, यही, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पिछली बार हाफ ईयरली में भी यही क्वेश्चन आया था आपका, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें ए बी सी डी तीन चार पॉइंट दिए हैं, ठीक है। जैसे मान लो एक पैरेललोग्राम है तो ए बी सी डी चारों पॉइंट दिए हैं, वहाँ से आपको इस पी पॉइंट की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो एक पैरेललोग्राम है आपका ये, तो देखते हैं कैसे करेंगे। तो इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, आपको पता है जैसे पैरेललोग्राम है, ठीक है, तो पैरेललोग्राम में ए बी सी डी आपने ये लेने हैं, ठीक है। तो इस ए सी लाइन का जो मिड पॉइंट होगा और इस, इस वाली लाइन का जो मिड पॉइंट होगा वो दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। और आपको पता है जब मिड पॉइंट होता है, जब, आ, मिड पॉइंट है तो यानी ये जो रेशो होगा ए सी का जो रेशो होगा, यानी ए सी के जो एम वन एम टू होंगे, जैसे ए सी लाइन है ना, तो ये दोनों लाइन कट कर रही है, तो ये जो एम, एम वन होगा वो भी वन होगा, एम टू भी वन होगा, ऐसे इसका भी वन होगा, इसका भी वन होगा, ठीक है। तो यानी एम वन एम टू की वैल्यू वन वन होगी। तो जब ऐसा होता है तो हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला यूज़ कर लेते हैं। ये फॉर्मूला कहाँ से आया है, तो ये फॉर्मूला आपका वही है जैसे हम लिखते हैं ना, आ, जो हम फॉर्मूला लिखते थे उसमें एम वन एम टू की वैल्यू वन वन रख दो तो ये फॉर्मूला बन जाएगा आपका, ठीक है। तो उसके बाद क्या करना है आपको, ए सी के निकाल रहे हैं हम, तो ए, ए की वैल्यू की, ए के जो कोऑर्डिनेट है वो है सिक्स और वन, और सी की वैल्यू, सी की वैल्यू जो है वो है नाइन फोर। तो आपको क्या करना है, X one plus X two, तो एक्स वन कितना है सिक्स, एक्स टू कितना है नाइन, तो सिक्स प्लस नाइन अपॉन में टू, ठीक है, इतना लिख दिया। फिर आपको लिखना है Y one plus Y two, तो वाई वन है वन और वाई टू कितना है फोर, ए सी के देखना है मैं, ठीक है, ए सी के, तो वाई वन की वैल्यू वन, वाई टू की वैल्यू फोर, तो रख दी, ये सॉरी फोर होगा, ठीक है, कितना है फोर है, ठीक है, वाई, वाई मत समझना, तो one plus four upon two. फिर हमें लिखना है बी डी के, किसके, बी डी के, तो बी के कितने हैं एट कॉमा टू और डी के कितने हैं पी कॉमा थ्री। तो यहाँ पे भी लगाएंगे X two plus X one, तो पी प्लस एट है ना, या X one plus X two, P plus eight upon two, और अगला three plus two upon two रख दिया हमने। अब हमें क्या करना है, एक बार इसको और इसको दोनों के एक्स को इक्वल रख देंगे, ठीक है, तो वहीं से हमारा पी आ जाएगा। तो वो छः और नौ कितना हो गया, पंद्रह बटे दो, और अगला इधर कितना है eight plus P upon two रखा, टू से टू काटा और पंद्रह इक्वल ऐसा होगा ना, तो यहाँ से पी कितना आएगा, आठ इधर जाएगा माइनस में, तो पंद्रह माइनस आठ तो कितना बचे सात। तो इस तरीके से हमारी पी की वैल्यू आ गई। इस वाले को मत करना इधर, ठीक है, इधर वाला गलत है आपका, ठीक है। तो बस पी की वैल्यू निकालनी थी, इस तरीके से इसकी पी की वैल्यू आ गई। तो इतने ही क्वेश्चन थे आपके इस चैप्टर में, जितने भी मतलब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछे जाए तो यही क्वेश्चन थे आपके, ठीक है। तो इतने क्वेश्चन कर लेना, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम एट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये चैप्टर, एट चैप्टर और नाइन चैप्टर आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको ज़रूर करके जाओगे, ठीक है। आप पहले इतने क्वेश्चन कर लो सेवन चैप्टर के, ठीक है, बाकी तब करना, पहले इन क्वेश्चनों को करना, ठीक, क्योंकि इनसे ही आपके क्वेश्चन बनेंगे। तो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू.